खाथून एजूकेशन सोसाइटी हमेशा से हाइर एजूकेशन और कॉलिटी एजूकेशन के लिए कोशा रहा है आप लोग जानते हैं कि माले गाओं में यहां माइनौरिटी का अधारे में फार्मसी कॉलेज जो शुरू हुआ तो हमारे यहां पर डिग्री फार्मसी अपने अधारे में हमने शुरू किया फिर इसके बाद डिपलोमा फार्मेसी भी शुरू किया, बीएमेस कॉलेज शुरू किया हम लोगों ने, और प्रोफेशनल कॉलेजेस में फीजियो थेरापी का भी कॉर्स हम लोगों ने यहां शुरू किया, यह मेडिकल के जो हमारे जो दो कॉर्सेस है, इसमें हमको यह admission के लिए eligible हो जाए वो एक चीज हम लोग दो तीन साल से महसूस हम लोग कर रहे थे उसकी जब study की गई उस पर गवर खोज किया गया educationist लोगों से जब बात की गई कि इसके क्या क्या मामलाथ है क्यूं ऐसा हो रहा है कि अपने बच्चे उसमें नीट में नीट को क्रैक नहीं कर पा रहे हैं और हता के बीए मेस के अंदर भी scoring मास नहीं लापा नहीं ज़र बहुत बड़ा अलमिया ही है तो उसकी जब तैकी किये जब तजजिया किया गया तो ये बात निकल अभी जो नैशनल टेस्टिंग एजनसी जो गवर्मेंट ने बनाई हुई है वो नीट का एक्जाम कंड़क करती है नीट के बनने के पहले नीट का एक्जाम सीबेसी बोर्ड ही कंड़क हिया करता था अब कॉमन बात है कि जब सीबेसी बोर्ड ही नीट का एक्जाम कंड़क करेंगे जा रहे हैं दस्वी तक बारवी तक और नीट का एक्जाम उनको के सिबेसी के सिलिबस पर देना पड़ है तो उसका स्टैंडर्ड में डिफरंस है उसका हम्यादा हमारे बच्चों को भुगतना पड़ रहे हमारे बच्चों में मतलब केलिबर नहीं है ऐसी बात नही और हम उनको बोड़ें कि आप यह अपियर करो नीट को क्रैक करो तो यह जो गैप एक जो बहुत बड़ा गैप है इसको ब्रिज करने की है हमारी जानिब से हमारी खातुन एजुकेशन सोसाइटी की जानिब से यह कोशिश है इसके मद्नदर हम लोगों ने यह तैय किया कि हम को एक CBSC बोर्ड का स्कूल यहां अपने शहर में शुरू करना चाहिए वेलकम तो रॉयल उनिवर्सल स्कूल इस इस 3D and robotics lab here we will teach students how to design and how to print 3D objects here we will teach students about Arduino circuit board my name is Sayyad Zaheer Abdul Khaliq I am the new principal of the Royal Universal CBSC School Malay Ground it is a new school which starts from grade 5, grade 6, grade 7 and up to grade 8 it is situated in the campus Abdul Muttallib campus Abdul Muttallib campus which is behind Hotel Sayyog Saini Khurd Malay Gaur district Naasik it is a CBSC oriented school which follows the CBSC board what we call as a central board run by central government and we are following the same pattern over here in Malay Gaur city the campus is beautifully situated in the Sayyog Saini Khurd Malay Gaur district the children coming over here definitely will enjoy the beautiful scenery around the school which again has a Royal Pharmacy College also then Ames Medical College also and hope that the children will be joining the school soon and will take an advantage of the these many classes that is grade 5, grade 6, grade 7 and grade 8 my children coming over here in Malay Gauri city school will be a new school लेकर श्रुकूल रहे का नासिक डिस्ट्रिक्ड का और हमारी कोशिश रहेगी कि हम यहाँ पर बच्छों को competitive exams के लिए भी प्रॉमाड़ के लिए भी यहाँ से बच्छों को त्यार किया जाए güzel right from fifth standard हम कोशिश करेंगेगे कि बच्झे अलग अलग अलम्पियाड में MTS है, NTS है, दस्वीं के अंदर NTS का एक्जाम होता है, उसमें हम अपियर कराने कराएंगे इंशालला, और उससे यह होता है कि बच्चों के अंदर एक competitive exam को लेकर उनके अंदर awareness भी आती है, और उसमें कैसे competitive exam को crack किया जा सकता है, उसका know-how बच हूँ कि नॉर्मल स्कूल में तो classroom रहता है, library है, science lab है, ये common चीज़े तो रहती है, हमारे यहाँ पर हमने कोशिश की है कि infrastructure wise बच्चों को बैठने के लिए classroom में अच्छे bench उसमें introduce किये हमने, ताकि उनको ergonomically जो designed benches है, वो इसाब से बच्चों को तकलिफ नहीं हो बैठने म एक वो चीज़ है, दूसरी हमने class में digital board introduce किया है, मैं समझता हूँ ये हमारे शहर का पहला school रहेगा जहां पर digital board है, मेरे ख्याल से आपको उसकी shooting भी लेना चाहिए, आपको दिखाना चाहिए, आपके viewers को, दूसरा number of books हमारे यां library में available है, lab introduce की है, मैं समझता हूँ ये भी शहर में पहला school रहेगा जहां पर ये है, activity based learning lab में हमने यहां पर robotics को ज्यादा ध्यान दिया है, future अभी robotics का ही है, artificial intelligence है, internet of things है, ये सब जो चीज़े हैं, ये हमने हमरी school में introduce की है, और बाकादा as a syllabus इसमें हमने इसको introduce किया है, अब उसके अंदर हमने 3D designing का, उसमें को, मतलब curriculum में उसका 3D designing उसके course में है, 3D printing है, 3D printer मैं समझता हूँ, किसी न सुना नहीं होगा अपने आशेयर में, ये देखा नहीं होगा, ये future है, ये education का future है, जब तक हम हमारे बच्चों को इन चीज़ों से रोशनास नहीं कराएंगे, हमारे बच्चे आगे future में future ready नहीं होंगे, हमको हमारे बच्चों को future ready करना है, ताके वो आने वाले जो दोर है, उसमें दूसरी कौमों के बच्चों को compete कर सके, ये जब हमारे बच्चे graduation के बाद जब बाहर निकलते हैं, जब चीज़ों को इस अब समझ में आती है, ये मालूम पड़ता है, तो ये चीज़े हमने, artificial intelligence क तो हम बहुत ज़्यादा इंशालाँ उस पर focus करेंगे, internet of things है और बाकी computer related चीज़े हैं, हम उसमें हमारे बच्चों को perfect बनाना चाहते हैं, Royal Universal School facilitated with digital board, what exactly that digital board concept is, explanation by means of technology based system, so Royal Universal School is CBSC board, situated in Khatun Education Society's Abdul Muttalib campus, Saini Khord Malega, digital board what is exactly that mean is, whatever the concept is there, that concept with a three-dimensional explanation for proper clearing the concepts, this is what the digital board is or digital classroom is, suppose whatever the thing is there, if you want to write and if that text is to be recognized by the software, so here I am giving one example, suppose Royal, so your text will be recognized and will be very well explained by you and will be understand by the students, further if you want to draw any shape, suppose you have drawn a shape, this is what apple and for the sake of students, suppose your student has been admitted in some class and if you want to show that how this picture looks like, suppose there is drawing examination is there, drawing part is there, so in that if you want to explain what that image is, so in a better way you can explain how that shape will be looks like, so whatever the point will be there, so whatever the point will be there, for the explanation that will be omitted, your actual picture will be remain as such, this is some aspects related with digital board, if you go through these tools, there are n number of things that is splitter, magnifier, you can magnify, you can set the timer and all that, देखेएईगे यहमने अपने आपने जब education हासिल किया उस वखत के वसाइल उस टाइम के वसाईल, उस टाइम के रिसोर्से सो बहुत आलग थे, आज का ये जो निव ट्रेंड चल रहा है इसके अंदर आडियो वीज्वल को बहुत ज्यादा अभी मकाम हासिल हो गया है बच्चों का जो हम लोग जो किताबें देख कर जो मतलब किताबों में पढ़के जो एजिम कर लेते थे चीज़े समझ लेते थे अब वो बच्चों का मामला अलग हो गया है इनको जब हम कई जो मतलब एजुकेशनिस्ट मानते हैं कि जो देखने के देखकर और जो सुनकर जो चीज़े बच्चों के सलेबस जो उनके इसमें आता है उसकी मेमरी तादेर काइम रहती है तो यह कहीं न कहीं यह जो हमारा डिजिटल बॉर्ड है इसमें तालीमी मामले में करिकुलम को बच्चे को अच्छी तरीके से डिफाइन करने में उनको समझाने में मददगार साबित होगा हमारी एक एक क्लास में हम 25 स्टूडेंट का हमने सिट अप किया हुआ है कि 25 से ज्यादा उसमें बच्चे नहीं रहेंगे देखें क्या होता है एक क्लास में ज्यादा बच्चे भर देने से फिर टीचर का बच्चों पर कंट्रोल नहीं रहता है हम चाहते हैं कि एक एक बच्चे के ओपर परसनलाइज़ तरीके से हमारे टीचर्स उस पर ध्यान दे सके उसकी एकैडमी को एनलाइज कर सके एनलेसिस उसकी कर सके इसके लिए हमने स्टेंथ 25 स्टूडेंट्स की रखी है शहर से आने जाने के लिए बस का इंतिजाम है और जो बेसिक रिक्वाइर्मेंट्स जो रहती है वो तमाम हमने यहां पर प्रोवाइड की है तेखिए मैं आपके इस चैनल के माध्यम से ये बात रखना चाहूंगा कि हम सब कहीं न कहीं जब बैढ़ते हैं अपने दिश्टधारों में दोस्तों में अमुमान गुफ्तगू होती है मसाइल को लेकर और भी बहुत सारे तो शोशल इशूस है तालीमी इशूस है उसको लेकि हम जब बात करते हैं तो हर कोई मुस्तक्बिल के सेगे में बात करता है कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा करना चाहिए मतलब हम खुद कोशिश नहीं करते हैं, हमारा बोलने का मकसद यह होता है कि होना चाहिए, मतलब somebody else has to do, कोई दूसरा यह काम करे अब हमने यहाँ पर एक कोशिश की है, क्योंकि CBSC बोर्ड के जो rules, regulations, उसके norms है, बड़े सخت है और दूसरे जो अदारे हैं, वो अपनी, क्या बोलेंगे उसको, तन्जीमी मामलात या उनके माशी मसाइल की वज़े से वो चीज़े फुल्फिल नहीं कर पाते, इसके लिए वो लोग, CBSC स्कूल, शायद सोचते भी होंगे शुरू करने के लिए, मगर वो नहीं कर पाते, हमारे यहाँ वसाइल है, जो infrastructure है, CBSC को लेकर, जो उनके जो norms और जो rules, regulations जो है, उनके इसाब से सारा हमारे यहाँ सेट अप है, हमने अब यहाँ पर यह चीज़े आपके सामने रख दी है, अब यह आपकी जुम्मेदारी है, कि आप इसे कितना response करते हैं, और किस तरीके से आप हमारा support करते हैं, तो मैं उम्मीद करूंगा, कि एक कोशिश जो हमने, अच्छी ख स्लेबस है, सिर्फ खवांदगी के लिए है, खवांदा हो जाए बच्चे इसके लिए है, स्टेट बोर्ड का स्लेबस फालो करने के बाद, आपके बच्चे कोई भी competitive exams crack नहीं कर सकते, हम आप देख रहे हैं, मेडिकल में जाने के लिए, MBBS में जाने के लिए, हमारे सब रिपीट कर रहे हैं हो, तो कब तक हम सुराब, बतलब भी क्या बोलेंगे उसको, शुतुर मुर्ग की तरीके से हम अपना मुझ चुपाते रहेंगे, जो मामलाद हैं, उनको हमको face करना पड़ेगा, हमको realistic होना पड़ेगा, कि क्या मसले हैं, बच्चों में talent हैं, बच् आपकी जुम्मधारी है, ऐसे parent अभी आपकी जुम्मधारी है, कि आप अभी से पांचवी से बच्चे को आप वो syllabus, वो curriculum आप उसको दे, ताकि जब वो बारवी के exam में वो देने आए, तो उसको आसानिया हो, और वो competitive exams की तरफ जाए, NEET है, JAA और भी तो दूसरे competitive exam से, वो हमारा campus को देखिए, हमारे school को देखिए, अगर आपको कुछ सवालात हों, कुछ इशकालात हों आप क्या तो आप हमसे मिलिए, हमसे बात करिए, हम आपके जवाब देने के लिए, आपके सामने हाजी रहें, देखिए शहर में, आगरा रोड पर जंता बैंक के नीचे हमारा सुबह 10 से शाम में 5 बज़े के दर्मियान कभी भी आ सकते हैं, यहां पर हमारा स्टाफ मوجود रहता है, हमारे प्रिंस्पल हैं, हमारे टीचर से हैं, हमारे एडमिन के डिपार्टमेंट के लोग हैं, आप इनसे राप्ता कर सकते हैं, आपको पूरी मालूमात देंगे, आपको आपके कुश्चन्स रहेंगे, इन्शालों उसके तसलिफ बक्स जवाब देने के उसकी कोशिश करेंगे,